बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel at flavours. आज हम मैदे से barfi बनाएंगे जो खाने में बहुत मज़े की होती है। होती मैदे की है लेकिन लगता है जैसे हमने खोए से barfi बनाई है। barfi बनाने के लिए हमें ये सब चीज़ें चाहिए। सबसे पहले हम कढ़ाई में आधा कप घी लेंगे। barfi घी में ही अच्छी बनती है। घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए तो हम इसमें मैदा डालेंगे। मैदा हमने डेढ़ कप लिया है, पहले हम एक कप डालेंगे। आंच बिल्कुल हल्की होनी चाहिए, चूल्हे की आंच बिल्कुल हल्की। हमने सिर्फ मैदे का कच्चापन दूर करना है, उसे ज़्यादा नहीं पकाना। हमने डेढ़ कप मैदा डाल लिया। अब हम इसे बिल्कुल हल्की आंच पर मैदे को भून रहे हैं कि इसका कच्चापन दूर हो जाए। मैदे को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस मैदा हमारा पक गया। अब हम चाशनी बनाएंगे। चले अब हम चाशनी बनाते हैं। चाशनी बनाने के लिए हमने डेढ़ कप चीनी ली है। डेढ़ कप चीनी में हम एक कप पानी डालेंगे और इसे भी हम मीडियम लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये barfi बिल्कुल वाइट कलर की बनती है, इसलिए हम जब चाशनी बनाएं तो ख्याल रखें कि हमने चाशनी का कलर डार्क नहीं करना। चाशनी को हमने ज़्यादा पकाना भी नहीं, बस इतना पकाना है कि हल्की सी मुलायम हो जाए और एक तार बस बनने लगे। चाशनी कड़क ना हो, ना उसका कलर बदले। बस चाशनी हमारी तैयार है। अब चूल्हे का काम ख़त्म हो गया, अब सिर्फ मिक्सिंग का काम रह गया। चूल्हा बिल्कुल ऑन नहीं करना, अब सिर्फ मिक्स करना है। अब हम मिक्स कर रहे हैं चाशनी और भुने हुए मैदे को हम मिक्स कर रहे हैं। ये देखें हमारी अच्छा सा मिक्स हो गया। जब इतना मिक्स हो जाए तो हमने one third cup milk powder डालना है। इससे barfi और भी मज़े की हो जाएगी। लेकिन अगर आप MILK POWDER नहीं डालना चाहते तो barfi वैसे भी बहुत अच्छी बन जाएगी। MILK POWDER के बगैर भी barfi बन जाती है ये वाली। चलें अच्छी तरह हम मिक्स कर लेते हैं। चंद कतरे हमने केवड़ा एसेंस के डाले हैं। देखें इस फॉर्म में जब हमारी आ जाए barfi तो बस हमारी barfi तैयार है। जिस हमने जिस डिश में हमने barfi निकालनी है उसको हम घी से ग्रीस कर लेंगे। थोड़ी सी गर्म जब हो तो हम डिश आउट कर लेंगे। तकरीबन एक घंटे के बाद हमारी barfi अब बिल्कुल जम जाएगी, जैसे barfi होती है। एक घंटे के बाद हम आराम से barfi को कट कर लेंगे। देखिए कितने आराम से कट हो रही है। देखें हमने चंद बादाम लेके उसको भी क्रश करके ऊपर डाल लिए थे, गार्निश कर ली थी। ऐसे हमारा पीस आराम से निकला है barfi का। ये हमारी barfi तैयार है। आप लोग भी बनाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपनी दुआओं में याद रखें और इस barfi को ज़रूर बनाएं। ये बहुत मज़े की आपको लगेगी, बनाने में भी बहुत आसान है। अल्लाह हाफिज़।